हेलो एवरीवन, मैं हूं राज चौहान और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने snapchat अकाउंट को आप विदाउट phone number और ईमेल एड्रेस के आप रिकवर कर सकते हैं। अगर आप उसका जो पासवर्ड है उसे अगर आप भूल गए हैं और उसे आप अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो बिना phone number और ईमेल एड्रेस के आप उसे नहीं कर सकते हैं। हो सकता है कि आपका जो phone number है वो अब काम नहीं कर रहा है या फिर आपका जो ईमेल एड्रेस है जो उस पर रजिस्टर है वो आपके पास उसका एक्सेस नहीं है, तो कैसे आप उसे चेंज कर सकते हैं उसी पर हम बात करने वाले हैं। तो जैसे आप यहाँ पर लॉगिन करने जाते हैं तो आप जब पासवर्ड को आप फिलअप करते हैं तो अगर आपके सामने ये इंटरफेस आ रहा है जहाँ पर वो शो कर रहा है कि आपका यूज़र नेम या फिर ईमेल एड्रेस या फिर जो पासवर्ड है वो इनकरेक्ट है, तो आपको करना क्या है कि आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको किसी भी ब्राउजर को ओपन करना है, तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा क्रोम ब्राउजर को और, और उस पर आपको सर्च करना है support dot Snapchat dot com. और उसके बाद जब आप इसे सर्च करेंगे तो आपके सामने एक इंटरफेस ओपन होगा। तो यहीं पर आपको एक कनेक्ट अस का एक ऑप्शन मिलेगा, तो उस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप कनेक्ट अस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ यहाँ पर ऑप्शन शो होते हैं। तो आपको जो फर्स्ट बार आपको जो पहला ऑप्शन मिल रहा है यानी कि I can't access my account, आपको उस पर टिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ और ऑप्शन शो होते हैं, तो यहाँ पर आपको आई फॉरगॉट माई पासवर्ड, आपको इस पर टिक करना है। और उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है, तो यहाँ पर आपको यस और नो के दो ऑप्शन मिल रहे हैं, तो आपको यस पर क्लिक करना है। जैसे आप यस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ यहाँ पर कॉलम शो होते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वो यूज़र नेम पूछेगा, तो जो आपका snapchat का जो अकाउंट है जो उसका यूज़र नेम है उसे फिलअप कीजिए। उसके बाद आपसे ईमेल एड्रेस पूछ रहा है, तो आपको जो आपका ईमेल एड्रेस है उसे आपको यहाँ पर फिलअप करना है जो भी आप ऐड करना चाहते हैं। और उसके बाद आपको phone number पूछ रहा है, तो phone number को भी यहाँ पर ऐड करना है। और अब आपको यहाँ पर वो पूछ रहा है कि what information should we know, तो आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको क्या डिस्क्राइब करना है। या तो आपको यहाँ पर वीडियो के डिस्प्ले पर आपको एक पैराग्राफ शो कर दूंगा, उसे आपको यहाँ पर फिलअप करना है, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में एक पैराग्राफ मिल जाएगा उसे आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन उसमें जो आपका ईमेल एड्रेस है उसे फिलअप करना मत भूलना, जहाँ पर मेरा ईमेल एड्रेस शो हो रहा है। और उसके बाद आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पर जो है रिकैप्चा भी आपको मिल सकता है, उसे फिलअप करना होगा। और उसके बाद आपको सेंड का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको सेंड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड पर क्लिक करेंगे तो कुछ टाइम बाद आपको snapchat की तरफ से आपको एक रिप्लाई आएगा, तो उसमें जो आपकी जो यहाँ पर रिक्वेस्ट आईडी है वो शो होगी। तो कुछ टाइम बाद आपको एक मेल आएगा जो snapchat की तरफ से आएगा, तो उसमें आपको जो इंस्ट्रक्शन देगा उसे आपको फॉलो करना है और आपका जो पासवर्ड है उसे आपको चेंज करना है और उसके बाद आपका जो अकाउंट है वो रिकवर हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो snapchat का जो अकाउंट है उसे आप विदाउट phone number और ईमेल एड्रेस के आप रिकवर कर सकते हैं। उसका अगर पासवर्ड भी आप भूल गए हैं या फिर जो भी रीज़न है तो उस तरीके से आप जो है उसे आप रिकवर कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जो बेल आइकन उसे प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए। अगर आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो आपको लिंक और यूजर नेम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching.